हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to add Shopify order details in MySQL database. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ही समझेंगे कैसे आप एक ऐसा Integration बना सकते हैं Shopify और MySQL के बीच में कि जैसे ही कोई न्यू ऑर्डर क्रिएट हो Shopify पे तो ऑटोमेटिकली वो ऑर्डर की डिटेल्स ऐड हो जाए हमारे MySQL database की रो में। जी हाँ, पॉसिबल है। आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग Integration सॉफ्टवेयर है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको ये पूरा ऑटोमेशन बनाना है। ट्रिगर में आपको लेना है Shopify, एक्शन में आपको लेना है MySQL और पूरा प्रोसेस इजीली हो जाएगा। अगर आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में और क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पे आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर वाली फील्ड से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपके वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट फोल्डर वाली बटन से ये चीज़ कर सकते हैं। मैं क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट्स से यहाँ पे मैं मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ add Shopify order details in MySQL database. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पे। और सिलेक्ट फोल्डर वाली फील्ड से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैं टेस्ट वर्कफ्लोज वाले फोल्डर में मेरी वर्कफ्लो को सेव करना चाहता हूँ। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे, तो इधर पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ कर लेना है। तो चूज़ ऐप में आपको यहाँ पे सर्च करना है Shopify. यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ Shopify और नीचे से आपको Shopify चूज़ कर लेना है। ट्रिगर इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है न्यू ऑर्डर और आपको यहाँ पे एक वेबहुक यूआरएल मिल जाएगा। अब दोस्तों वेबहुक यूआरएल की मदद से आप कोई सी भी एप्लीकेशन को Pabbly Connect में कनेक्ट कर सकते हैं। ये एज अ ब्रिज की तरह काम करता है और इसी वेबहुक यूआरएल की मदद से हम Shopify और Pabbly Connect के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करेंगे। नीचे आपको डिटेल्स मिल जाएंगी कैसे आपको ये पूरा प्रोसेस करना है। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कैसे आप वेबहुक यूआरएल की मदद से Shopify और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड कर सकते हैं। सबसे पहले इस वेबहुक यूआरएल को हम यहाँ से कर लेते हैं कॉपी और नीचे आप देख सकते हैं आप शो रहा है waiting for webhook response. Note में लिखा है ना log in to the application where you have added the webhook URL and do a test submission record so that the data can be recorded here in the webhook response.
तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ, सबसे पहले हमको वेबहुक यूआरएल की मदद से Shopify और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना है। उसके बाद हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है Shopify में, जिसकी मदद से हमको Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो। ओके, तो मैंने इस वेबहुक यूआरएल को कर लिया कॉपी। मैं आपको डायरेक्टली ले चलता हूँ Shopify के अकाउंट पे। ये है मेरा Shopify का अकाउंट। आपको भी पहले आपके ब्राउज़र में Shopify का अकाउंट लॉगिन करके रखना है और जो MySQL का अकाउंट है उसको भी लॉगिन करके रखना है जब आप ये ऑटोमेशन बना रहे होंगे। ठीक है, अब वेबहुक का सेटअप करने के लिए आपको यहाँ पे जाना है सेटिंग्स में, जो आपको नीचे मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है नोटिफिकेशंस पे, फिर आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको क्रिएट वेबहुक वाली बटन पे क्लिक करके वेबहुक का सेटअप करना है। तो यूआरएल वाली फील्ड में आपको पर्टिकुलर वेबहुक यूआरएल डाल देना है जो आपको Pabbly Connect से मिला है। हमने इस वेबहुक यूआरएल को कर लिया था कॉपी, हमने सिंपली इसको यहाँ पे कर दिया है पेस्ट। उसके बाद आपको यहाँ पे इवेंट में चूज़ करना है ऑर्डर क्रिएशन। ओके, यहाँ से हम चूज़ कर लेते हैं ऑर्डर क्रिएशन। फॉर्मेट आपको यहाँ पे जेसन ही रखना है और वेबहुक एपीआई वर्जन में आपको लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे चूज़ करना है और क्लिक करना है सेव वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं वेबहुक सेव्ड सक्सेसफुली। हमने यहाँ पे एक न्यू वेबहुक क्रिएट कर लिया ऑर्डर क्रिएशन का। ठीक है, अब हम इसको यहाँ से करते हैं क्लोज। अब मैं आपको ले चलता हूँ ऑनलाइन स्टोर पे। ये है पर्टिकुलर Shopify स्टोर जो मैंने क्रिएट करके रखी है। इधर पर आप डेमो प्रोडक्ट्स देख सकते हैं। तो बेसिकली हमको जो नोट में गिवन है, एक बार आप यहाँ पे वेबहुक यूआरएल का सेटअप कर लें, उसके बाद आपको एक टेस्ट सबमिशन करना है। तो बेसिकली हम एक न्यू ऑर्डर क्रिएट करेंगे Shopify स्टोर में, जिसकी मदद से हमको Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा। ओके, तो हम यहाँ पे कोई सा भी प्रोडक्ट परचेज कर सकते हैं। ये सारे डेमो प्रोडक्ट्स है। फॉर एग्जाम्पल मैं इस प्रोडक्ट को परचेज करना चाहता हूँ जिसका नाम है न्यू टेस्ट, प्राइस है five hundred rupees. Buy it now पे क्लिक करेंगे। ओके, तो इधर पर आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे ईमेल एड्रेस भरना है और उसके बाद हमको यहाँ पे अदर डिटेल्स भरना है, जैसे कि बिलिंग एड्रेस और कार्ड डिटेल्स। ठीक है, ओके, तो लेट्स से यहाँ पे कॉन्टैक्ट का ईमेल मैं दे देता हूँ, एक डमी ईमेल एड्रेस यहाँ पे मैं ले लेता हूँ। For example John seven eight nine at the rate Pabblytudes dot com. Okay, payment वाले सेक्शन में हम यहाँ पे डमी कार्ड डिटेल्स फिल कर देते हैं। लेट्स से कार्ड नंबर ये है, एक्सपायरी डेट हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। ओके, सिक्योरिटी कोड हम यहाँ पे डाल देते हैं और नेम ऑन कार्ड यहाँ पे मैं रखना चाहता हूँ for example cat John. Okay, उसके बाद बिलिंग एड्रेस डिटेल्स हमको फिल करना है। लेट्स से फर्स्ट नेम है यहाँ पे कैट, लास्ट नेम है जॉन। एड्रेस डिटेल्स हम फिल कर देते हैं, for example random street address है। ओके, और उसके बाद अपार्टमेंट हम ले लेते हैं फॉर एग्जांपल ए, सिटी हम ऐड कर देते हैं for example Bhopal, state Madhya Pradesh लेते हैं, पिन कोड हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं let's say four six two zero zero one. और फ़ोन नंबर ऑप्शनल है, इधर पर हम फ़ोन नंबर भी ऐड कर देते हैं लेट्स से। ओके, तो यहाँ पे हमने एक रैंडम फ़ोन नंबर भी ऐड कर दिया। पे नाउ पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं your order is confirm, thank you cat. तो बेसिकली हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया, हमने यहाँ पे एक न्यू ऑर्डर क्रिएट कर लिया है। Pabbly Connect में वापस आ जाते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। Updated at date and time यहाँ पे शो रहा है, करेंसी I N R है, प्रोडक्ट का प्राइस यहाँ पे शो रहा है फाइव हंड्रेड रुपीज़। उसके बाद आप यहाँ पे कुछ अदर डिटेल्स देख सकते हैं, जैसे कि प्रोडक्ट का नाम यहाँ पे शो रहा है, न्यू टेस्ट नाम है प्रोडक्ट का। उसके बाद आप यहाँ पे कुछ अदर डिटेल्स देख सकते हैं, जैसे कि ईमेल एड्रेस हमने वहाँ पे फिल करा John seven eight nine at the rate Pabblytudes dot com. उसके बाद यहाँ पे हमको उसका फर्स्ट नेम शो रहा है कैट, लास्ट नेम है जॉन, और यहाँ पे आप उसकी एड्रेस डिटेल्स भी देख सकते हैं। तो बेसिकली हमने हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। हमने Shopify में एक न्यू ऑर्डर क्रिएट करा, उसकी डिटेल्स हमने कैप्चर कर ली Pabbly Connect में। अब दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, add Shopify order details in MySQL database. हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी कोई न्यू ऑर्डर क्रिएट हो Shopify पे तो ऑटोमेटिकली वो ऑर्डर की डिटेल्स हम ऐड कर लें MySQL database की टेबल में। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक्शन स्टेप में आना है, यहाँ पे आपको चूज ऐप में सर्च करना है MySQL। Okay, तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ MySQL, नीचे से आपको MySQL choose कर लेना है। एक्शन इवेंट आपको यहाँ पे चूज करना है इंसर्ट रोज, क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन में जो बोल रहा है connect MySQL account. तो बेसिकली हमको यहाँ पे जो MySQL का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। और अगर आप यहाँ पे जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पे कुछ डिटेल्स फिल करना है, जैसे कि database user name, database password, host, database और पोर्ट। ये डिटेल्स आपको आपके MySQL account से मिल जाएंगी, वो आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है सेव वाली बटन पे, जिसकी मदद से जो MySQL का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट। मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो मैं सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा रहा हूँ। क्लिक करेंगे सेव वाली बटन पे और आप देख सकते हैं हमारा जो MySQL का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। अब नीचे आप कुछ फील्ड्स देख सकते हैं, जैसे कि table name, full name, email, contact. तो बेसिकली आपको यहाँ पे सबसे पहले इस प्रोसेस में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे टेबल नेम सेलेक्ट करना है, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे फील्ड्स नजर आएंगी। तो फॉर एग्जांपल मैंने मेरे यूज़ केस के लिए यहाँ पे एक टेबल क्रिएट करी है Shopify नाम की, इसको मैं यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हमको फील्ड्स नजर आ रही हैं, जैसे कि ID, full name, email, product name, price. Okay, तो इधर पर मैं आपको ले चलता हूँ MySQL database पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पर्टिकुलर टेबल पे मैं काम कर रहा हूँ जिसका नाम है Shopify। और इधर पर मैंने जो कॉलम्स क्रिएट करके रखे हैं मेरे डेटाबेस में, full name, email, product name, price, ID, यही कॉलम सेम हमको यहाँ पे विजिबल हो रहा है फील्ड्स के तौर पे। ठीक है, तो इसलिए आपको यहाँ पे जो भी टेबल पे आप काम करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे पहले ही सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, अब नीचे आप फील्ड्स देख सकते हैं ID, full name, email, product name, price. तो यहाँ पे आपको डेटा मैप करना है प्रीवियस स्टेप से। अब मैपिंग कैसे करते हैं, ये जो रेस्पॉन्स आपको यहाँ पे रिसीव्ड हुआ है प्रीवियस स्टेप में, इधर से आपको डेटा मैप करना है। इसका इंपॉर्टेंस भी है, वो भी हम समझेंगे। पहले हम यहाँ पे डेटा मैप करते हैं। ओके, आईडी वाली फील्ड हम अभी ब्लैंक छोड़ देते हैं, फुल नेम में हम यहाँ पे मैप कर देते हैं, यहाँ पे सर्च करते हैं नेम। ओके, तो नेम क्या है, नेम है पर्टिकुलर पर्सन का कैट जॉन। ठीक है, तो हम यहाँ पे उसका फुल नेम मैप कर देते हैं कैट जॉन। उसके बाद हमको ईमेल एड्रेस मैप करना है, तो हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं ईमेल। ओके, तो ईमेल है John seven eight nine at the rate Pabblytudes dot com. ठीक है, प्रोडक्ट नेम हम यहाँ पे दे देते हैं। प्रोडक्ट नेम क्या है, हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं न्यू टेस्ट प्रोडक्ट का नाम था, तो हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं न्यू टेस्ट प्रोडक्ट का नाम था, ये हमने मैप कर दिया।
प्राइस हमको मैप करना है तो प्राइस हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं, फाइव हंड्रेड रुपीज़ का वो प्रोडक्ट है, टोटल प्राइस हम यहाँ पे मैप कर देते हैं। तो कुछ इस तरह आपको डेटा मैप करना है प्रीवियस स्टेप से। अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है, तो दोस्तों इसका इंपॉर्टेंस ये है, एक बार आप यहाँ पे डेटा मैप कर देंगे प्रीवियस स्टेप से, इसकी मदद से आपको हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट होगा। इसका मतलब ये हुआ जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा तो जो भी रेस्पॉन्स आपको इधर पर रिसीव होगा प्रीवियस स्टेप में, वो रेस्पॉन्स ऑटोमेटिकली इन फील्ड्स में आ जाएगा, क्योंकि हम मैपिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप यहाँ पे मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे हमारा डेटा मैप कर दिया है। अब हम सिंपली क्लिक करते हैं save and send test request वाली बटन पे, और आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया, स्टेटस में शो हो रहा है सक्सेस, और डेटा इंसर्टेड आईडी में हमको सेवन शो हो रहा है, ठीक है। तो बेसिकली हमारा ऑटोमेशन सक्सेसफुली वर्क कर रहा है क्योंकि हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। आइए चेक करते हैं MySQL database और वहाँ पे देखते हैं कि डेटा ऐड हुआ है कि नहीं। तो मैं आपको ले चलता हूँ MySQL database पे, इधर पर हम करते हैं रिफ्रेश, और जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पे डेटा रिकॉर्ड हो गया है। फुल नेम में शो रहा है कैट जॉन, ईमेल एड्रेस यहाँ पे शो रहा है, प्रोडक्ट नेम हमको यहाँ पे शो रहा है न्यू टेस्ट, प्राइस शो रहा है फाइव हंड्रेड। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की ज़रूरत नहीं है। आइए समराइज करता हूँ कि इस पूरे प्रोसेस में हमने क्या करा है। तो इस ऑटोमेशन में ट्रिगर में हमने लिया Shopify, ट्रिगर इवेंट हमने लिया न्यू ऑर्डर, एक्शन स्टेप में हमने लिया MySQL, एक्शन इवेंट हमने लिया इंसर्ट रो, जिसकी मदद से हमने जब भी कोई न्यू ऑर्डर क्रिएट हो रहा है Shopify पे तो ऑटोमेटिकली वो ऑर्डर की डिटेल्स ऐड कर ली पर्टिकुलर रो में MySQL database में। यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करेगा, मतलब जैसे ही कोई न्यू ऑर्डर क्रिएट होगा Shopify पे तो ऑटोमेटिकली वो ऑर्डर की डिटेल्स ऐड हो जाएंगी पर्टिकुलर रो में MySQL database में। तो आइए इसको रियल टाइम में टेस्ट करते हैं। मैं फिर से इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को परचेज करता हूँ यहाँ पे, तो इधर पर मैं वापस आ जाता हूँ और ऑनलाइन स्टोर को मैं फिर से ओपन करता हूँ और लेट्स से यही पर्टिकुलर प्रोडक्ट को हम फिर से बाय नाउ पे क्लिक करके बाय करते हैं। ओके, यहाँ पे मैं फिर से डमी डिटेल्स फिल कर देता हूँ। लेट्स से इस बार मैं ईमेल एड्रेस दे देता हूँ Rio six seven eight at the rate Pabbly tuts dot com. Payment details में हम यहाँ पे कार्ड डिटेल्स भर देते हैं, डमी कार्ड डिटेल्स यहाँ पे फिल कर देता हूँ। नेम ऑन कार्ड हम यहाँ पे दे देते हैं लेट्स से रियो जॉन, और बिलिंग एड्रेस डिटेल्स हम यहाँ पे फिल कर देते हैं। बस इधर पर मैं नेम चेंज कर देता हूँ, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ रियो। ओके, इधर पर लास्ट नेम हम ले लेते हैं जॉन। ऑलराइट, और उसके बाद हम यहाँ पे अपार्टमेंट में लेट से ए डाल देते हैं अभी के लिए। स्टेट हम सेलेक्ट कर लेते हैं for example Madhya Pradesh. Alright, ये हमने डिटेल्स फिल कर दी हैं। पे नाउ पे क्लिक करते हैं और आप देख सकते हैं योर ऑर्डर बीइंग प्रोसेस्ड, और हमको यहाँ पे एक मैसेज रिसीव हो गया, thank you Rio, your order is confirmed. तो बेसिकली हमने यहाँ पे एक टेस्ट सबमिशन करा है, हमको कुछ नहीं करना है, हमने हमारा ऑटोमेशन ऑलरेडी बना लिया है, हमने Shopify और MySQL के बीच में इंटीग्रेशन बना लिया Pabbly Connect की मदद से। अब मैं आपको डायरेक्टली ले चलता हूँ MySQL database की टेबल पे और ये देखते हैं वहाँ पे डेटा ऐड हुआ है कि नहीं। तो मैं आपको ले चलता हूँ MySQL पे और इधर पर हम करते हैं रिफ्रेश।
और जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑटोमेटिकली पर्टिकुलर रो में डेटा ऐड हो गया है। इधर आपका फुल नेम में शो रहा है रियो जॉन, ईमेल एड्रेस हमको यहाँ पे शो रहा है, प्रोडक्ट नेम न्यू टेस्ट है, प्राइस 500 शो रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं। अब जब भी कोई न्यू ऑर्डर क्रिएट होगा Shopify पे तो ऑटोमेटिकली वो ऑर्डर की डिटेल्स ऐड हो जाएंगी पर्टिकुलर रो में MySQL database में। तो दोस्तों अगर आप भी इस पूरे ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस वर्कफ्लो को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी Integration बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.